Welcome to our channel Smart Idolz. Friends, today we are here for a quiz on sacred book Ramayan. Here are some rules for this quiz. Friends, हम इस बार इन क्वेश्चंस को हिंदी में भी बोलेंगे, ओके? तो आइए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और वीडियो को लाइक भी कर देना, साथ ही बेल आइकन को क्लिक भी कर देना, उसे ऑल पे सेट करना ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स मिलते रहें। ओके, तो अब हम वीडियो को स्टार्ट करने जा रहे हैं। So friends, these are the rules. Number one, they are total ten questions. Okay, ये दस क्वेश्चंस मिलेंगे आपको इसमें। Number two, you will be given ten seconds for each question, मतलब कि आपको दस सेकेंड मिलेंगे हर एक क्वेश्चन के लिए। ये एक एमसीक्यू जैसी क्विज होगी। ओके, चौथा आपका रूल है कि आप जो भी आंसर देंगे उसे कमेंट बॉक्स में लिखते रहना। ओके, पांचवा रूल, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर देना। ओके, तो अब स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो को। पहला question, by which name the chapters in Ramayan are known as, मतलब कि किस नाम से Ramayan के चैप्टर्स को बुलाया जाता है। आपके ऑप्शन है ये, ए खंड, बी पार्ट्स, सी कंड या डी सामवेद। आपका टाइम शुरू होता है अब। फ्रेंड्स, आपका टाइम यहीं ख़त्म होता है। इस क्वेश्चन का असली आंसर है ऑप्शन ए खंड। Ramayan में हर एक चैप्टर को हम खंड कहते हैं। ओके, तो friends, this is our second question. Lord Ram was the form of which of these dev among the among from these. Okay, मतलब कि लॉर्ड राम इनमें से किस देव के रूप थे। ओके, आपके ऑप्शन सही है A Lord Shiva, B Lord Brahma, C Lord Vishnu या डी लॉर्ड इंद्रा। आपका टाइम शुरू होता है अब। स्टॉप, आपका टाइम यही ख़त्म होता है। फ्रेंड्स, इसका असली आंसर है लॉर्ड विष्णु। उन्होंने भगवान विष्णु ने बहुत से रूप लिए थे, उनमें से उनका एक रूप था भगवान राम का। ओके, अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। फ्रेंड्स, ये हमारा तीसरा क्वेश्चन और वो ये है, भगवान राम के तीसरे मतलब कि सबसे ओल्ड सबसे बड़े बेटे का नाम क्या था। आपके ऑप्शन से ये A Lav, B Kush, C Shatrughan या डी लक्ष्मण। आपका समय शुरू होता है अब।
फ्रेंड्स, आपका टाइम यहीं ख़त्म होता है। इसका असली आंसर है ऑप्शन बी कुश। भगवान राम के दो बेटे थे, लव और कुश। उनमें से कुश सबसे ज़्यादा बड़े थे। ओके, अब हम चलते हैं अपने चौथे क्वेश्चन की ओर। फ्रेंड्स, ये है हमारा चौथा question. Who were the lord from which Ravan had taken a rath in which Lord Ram went to Ayodhya after killing Ravan? मतलब कि रावण ने किस भगवान से एक रथ छीना था जिसमें भगवान राम अयोध्या वापस गए थे रावण को हराने के बाद उस युद्ध में। आपके ऑप्शन है ये A Lord Indra, B Lord Kuber, C Lord Shiva या डी लॉर्ड ब्रह्मा। आपको ये बताना है कि वो रथ ओरिजिनल में था किसका। ओके, आपका समय शुरू होता है अब। स्टॉप, आपका समय यहीं ख़त्म होता है। फ्रेंड्स, रावण ने वो रथ लॉर्ड कुबेर से छीना था। ओके, अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो है हमारा पांचवा क्वेश्चन। ये हमारा पांचवा question, how many boons did Kaikeyi got from King Dasharath for saving his life in a war? इसका मतलब कि केकेई को कितने वरदान मिले थे राजा दशरथ से उनकी उनकी ज़िंदगी बचाने के लिए एक युद्ध में। आपके ऑप्शन है ये ए एक, बी दो, सी तीन या डी चार। आपका समय शुरू होता है अब। फ्रेंड्स, आपका समय यहीं ख़त्म होता है। इसका असली आंसर है ऑप्शन बी दो। उन्हें दो वरदान मिले थे, जिनमें से पहले वरदान में उन्होंने मांगा था कि उनके बेटे भरत को राजा बना दिया जाए और उनका दूसरा वरदान था कि भगवान राम को वन में रहने के लिए चौदह साल के लिए भेज दिया जाए। अब हम चलते हैं अपने छठवें क्वेश्चन की ओर। Friends, this is our sixth question. What is the other name of Ramayan? मतलब कि रामायण का दूसरा नाम क्या है? आपके ऑप्शन है ये ए दशानन वध, बी कुंभकर्ण वध, सी जनेश्वत या डी महाभारत। आपका समय शुरू होता है अब। स्टॉप, आपका समय यहीं ख़त्म होता है। फ्रेंड्स, रामायण का दूसरा नाम है दशानन वध, यानी कि ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। दशानन बेसिकली हम रावण को कहते हैं, उनका वध करना, उनका वध किया था भगवान राम ने, तो इसलिए इस बुक का दूसरा नाम है दशानन वध। ओके, अब हम चलते हैं अपने सातवें क्वेश्चन की ओर। फ्रेंड्स, ये हमारा सातवां question, who defeated Lord Indra in Ramayan? मतलब कि रामायण के किस कैरेक्टर ने लॉर्ड इंद्र को हराया था? ओके, आपके ऑप्शन है ये A Ravan, B Indrajit, C Lord Ram या डी शत्रुघ्न। आपका समय शुरू होता है अब।
स्टॉप। आपका समय यहीं ख़त्म होता है। <clears throat> Friends, Indrajit ने जो रावण का बेटा था उसने भगवान इंद्र को हराया था। तो फ्रेंड्स, ये आठवां क्वेश्चन है और ये बहुत ही सिंपल सा है। Who setted fire on Lanka? इसका मतलब कि लंका है जिस पे रावण राज करता था उस पर आग किसने लगाई थी? ये सबको वैसे पता ही होता है। Option A Lord Ram, option B Lord Hanuman, C Sugriva या डी विभीषण। आपका समय शुरू होता है अब। स्टॉप। फ्रेंड्स, आपका समय यहीं ख़त्म होता है। इसका असली आंसर है option B Lord Hanuman. Ravan ने उन्हें सज़ा देने के लिए उनकी पूंछ पर आग लगाती थी, जिन तो वो उड़े और उन्होंने पूरी लंका अपनी पूंछ से ही जला दी। ओके, तो हम चलते हैं अपने नाइन्थ क्वेश्चन की ओर, जो है हमारा second last question. Who was the bird which Ravan killed while taking goddess Sita, Sita to, to Lanka? Okay, इसका मतलब कि वो उस चिड़िया का नाम क्या था जिसको रावण ने मार दिया था भगवान सीता को लंका ले जाते हुए। आपके ऑप्शन ये A Kishkindha, B Keshav, C Jatayu, D Jamneshwar. आपका समय शुरू होता है अब। स्टॉप। फ्रेंड्स, आपका समय यहीं ख़त्म होता है। इसका असली आंसर है जटायु। रावण ने जटायु के पंख काट के उसे मार डाला था। ओके, तो अब हम चलते हैं अपने टेंथ क्वेश्चन की ओर, जो है हमारा लास्ट क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, ये रहा, ये रहा हमारा last question. Where did Sugriva ruled? मतलब कि सुग्रीव कहाँ पर राज करते थे? आपके ऑप्शन है ये A Ayodhya, B Awadh, C Kishkindha या डी लंका। आपका समय शुरू होता है अब। फ्रेंड्स, आपका समय यहीं ख़त्म होता है। सुग्रीव असलियत में किष्किंधा के ऊपर राज करते थे। किष्किंधा राज्य ज़मीन के नीचे माना जाता था। ओके, कि वो ज़मीन के नीचे था। तो फ्रेंड्स, हम अपनी वीडियो को आज यहीं ख़त्म करते हैं। एंड में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और वीडियो को लाइक ज़रूर ही कर देना। ओके, और अगर आपको ऐसी और क्विज़ देखनी है और और, और अपनी नॉलेज बढ़ानी है तो अपने बेल आइकन को भी क्लिक कर देना और इसे ऑल पे सेट कर देना ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स मिलते रहें। ओके, जिससे आप ऑल नॉलेज कलेक्ट कर सकते हैं। तो अब मिलेंगे अगली वीडियो में। Bye bye.